नमस्कार, आदाब। न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। सबसे पहले देखते हैं आज की हेडलाइंस। हरियाणा के किसानों ने किया हिसार दिल्ली की सीमाओं पर व्यापक प्रदर्शन का ऐलान। गुड़गांव में बिजनेसमैन के बाद गुरुद्वारे ने नमाज के लिए खोले दरवाजे। श्रीनगर एनकाउंटर में मृतकों के परिजनों को प्रदर्शन स्थल से हटाया गया। विवादित संशोधन के कुछ दिन बाद ही ईडी निदेशक का कार्यकाल बढ़ाया गया। और कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटे में 11,000 से ज़्यादा नए मामले। अब खबरें विस्तार से। एक से 26 नवंबर को कृषि कानूनों के खिलाफ जारी ऐतिहासिक किसान आंदोलन को एक साल पूरा हो जाएगा। इस मौके पर हरियाणा में 25 संगठनों का समूह संयुक्त किसान मोर्चा जिला स्तर पर कमेटी बनाकर किसानों को इकट्ठा करेगा। मंगलवार को हुए एक राज्य सम्मेलन में एसकेएम ने ऐलान किया कि वह 19 नवंबर से हांसी एसपी दफ्तर के सामने जारी आंदोलन को भी तेज करेगा। किसानों की मांग है कि भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद रामचंद्र जांगड़ा को नरनौंद हिसार आने से रोकने के दौरान हुए प्रदर्शन में जिन किसानों पर पुलिस केस किए गए थे उन, उन्हें वापस लिया जाए। किसानों ने जांगड़ा के निजी सुरक्षा कर्मियों के खिलाफ मामला दर्ज करने की भी मांग की है, जिन्होंने कथित तौर पर किसान कुलदीप राणा को बंदूक से मारा था, जिसकी वजह से वे गंभीर हालत में हैं। ऑल इंडिया किसान सभा के नेता इंद्रजीत सिंह ने कहा कि 24 नवंबर को किसान ब्रिटिश इंडिया के मशहूर नेता सर छोटू राम की जयंती पर धरना स्थलों और टोल प्लाजा पर किसान मजदूर संघर्ष दिवस मनाएंगे। अगली खबर गुड़गांव से है, जहां पिछले तीन महीने से मुस्लिम समुदाय के लोगों को हर शुक्रवार नमाज अदा करने से रोकने, उस जगह पर हंगामा करने की खबर आ रही है। हिंदुत्ववादी संगठन सेक्टर 12, सेक्टर 47 के अलावा अन्य जगहों पर इकट्ठा होकर हर मुसलमान को नमाज पढ़ने से रोक रहे हैं। इसी बीच सेक्टर 12 के एक गुरुद्वारे ने नमाज के लिए मुसलमानों को जगह देने का ऐलान किया है और उन्हें निमंत्रण दिया है कि वह गुरुद्वारे में आकर नमाज अदा कर सकते हैं। इससे पहले इलाके के एक बिजनेसमैन अक्षय यादव ने भी मुसलमानों के लिए अपने दफ्तर और खाली दुकान में नमाज अदा करने की पेशकश की थी, जिसके बाद पिछले शुक्रवार को वहां नमाज पढ़ी गई थी। दरअसल गुड़गांव में मस्जिदों की संख्या कम है, इसलिए प्रशासन ने मुसलमानों की शुक्रवार की नमाज के लिए खुले मैदान, सड़कें, पार्क जैसी जग, जगहें निर्धारित की हुई हैं। मगर तीन महीने से बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद जैसे संगठन उस जगह पर पहुंचकर हंगामा करने का काम कर रहे हैं। अब चलते हैं जम्मू कश्मीर। श्रीनगर के हैदरपुरा में हुए एनकाउंटर में चार लोग मारे गए थे, जिनमें से तीन स्थानीय निवासी थे। परिवार ने लगातार उन्हें निर्दोष बताया है और मांग की है कि पुलिस साबित करे कि वे आतंकवादी थे।
अल्ताफ अहमद, मुदस्सिर गुल और मोहम्मद आमिर के परिवार के लोग श्रीनगर में इन मांगों के साथ विरोध प्रदर्शन कर रहे थे और तीनों के शव उनके हवाले किए जाने की मांग कर रहे थे। मगर पुलिस ने तीनों शवों को श्रीनगर से 70 किलोमीटर दूर दफना दिया और प्रदर्शनकारियों को बुधवार देर रात जबरन हटाया और कुछ को गिरफ्तार भी किया है। बीचे, बीते कुछ महीनों में ऐसे कई एनकाउंटर हुए हैं जिनमें निर्दोष स्थानीय निवासी यानी सिविलियंस की मौत हुई है, जिसकी वजह से कश्मीर की पुलिस और प्रशासन पर सवाल उठते जा रहे हैं। इस मामले की मजिस्ट्रेट स्तर की जांच के आदेश भी दे दिए गए हैं। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी और केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के निदेशकों के कार्यकाल को पाँच साल तक बढ़ाने के लिए विवादित अध्यादेश लाने के कुछ दिनों बाद ही सरकार ने बुधवार को ईडी निदेशक संजय कुमार मिश्र का कार्यकाल 18 नवंबर 2022 तक बढ़ा दिया। आईआरएस काडर के 1984 बैच के अधिकारी मिश्र का विस्तारित कार्यकाल बृहस्पतिवार को समाप्त होना था। मिश्रा को 19 नवंबर 2018 को दो साल के लिए ईडी निदेशक नियुक्त किया गया था। बाद में 13 नवंबर 2020 को उनके कार्यकाल को तीन साल के कार्यकाल में बदल गया, दिया गया था। केंद्र के 2020 के इस आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी, जिसने विस्तार आदेश को बरकरार रखा, लेकिन शीर्ष अदालत ने कहा कि मिश्र के आगे कोई विस्तार नहीं दिया जा सकता है। मगर अब नए अध्यादेश के बाद वो 2022 तक पद पर बने रहेंगे। कोरोना की खबरों में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार 18 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 11,919 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन 470 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित 11,200 से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया गया है। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ पैंतालीस के करीब हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख चौंसठ हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ अड़तीस लाख पचासी हज़ार से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर करीब एक लाख अट्ठाईस हज़ार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक एक सौ चौदह करोड़ छियालीस लाख से ज़्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से तिहत्तर लाख चालीस हज़ार से ज़्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज इतना ही। खबरों को और विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट न्यूज़क्लिक पर लॉगिन कीजिए और हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कीजिए।